गाइज आज की वीडियो में अपन एक ट्रेडिंग इंडिकेटर डिस्कस करेंगे जो बहुत Simple, बहुत आसान है। आपको बाय का और सेल का दोनों का सिग्नल जिसमें मिल जाएगा। इसके साथ में केवल एक रूल आपको फॉलो करना है। अगर आप विद रूल इस इंडिकेटर का यूज़ करते हैं तो आप बहुत अच्छी एक्यूरेसी इसके साथ में निकाल सकते हैं, ठीक है। बहुत Simple इंडिकेटर है और फ्री है, ठीक है। tradingview पर ये आपको फ्री मिलेगा, एक भी रुपये आपको देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए समझते हैं। कुछ नहीं करना, यहाँ से पहले इंडिकेटर हटा देते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे तो जैसे ये बाय मिला, ये ये बाय मिला, ये सेल मिला, इसी तरीके से आपको मिलते हैं। और स्टॉप लॉस को भी ट्रेल करने में ये इंडिकेटर हेल्प करता है, ठीक है। जैसे ये बाय मिला, यहाँ पे एग्जिट हो सकते हैं, ठीक है। ये सेल का सिग्नल हमें मिला, कब एंट्री नहीं लेनी वो भी ध्यान से समझेंगे, ठीक है। तो इसको यहाँ से रिमूव करते हैं, इंडिकेटर रिमूव कर दिया, ठीक है। और यहाँ पर आप देखो इसको रिफ्रेश कर दिया। अब इंडिकेटर के सेक्शन पर टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर लिखना है यूटी बोट अलर्ट, ठीक है। इतना हमें लिखना है तो ये इंडिकेटर हमारे सामने आ जाता है। इस पर हम क्लिक करेंगे, ये लग जाएगा। जैसे क्लिक किया ये लग गया, ठीक है। आप देखो बहुत सारे सिग्नल आ रहे हैं बाय सेल के। तो क्या करेंगे, यहाँ सेटिंग पर टच करेंगे और इसको यहाँ पर देखोगे तो इनपुट जो है कितनी है, एक है और दस है, ठीक है। इसको अभी चेंज करेंगे। इससे पहले एक इंडिकेटर और लगाते हैं। यहाँ पर दूसरा इंडिकेटर है, स्पेलिंग ध्यान से लिखना नहीं तो इंडिकेटर मिलेंगे नहीं आपको, ठीक है। L I N E A R, ठीक है। इतना हमने लिखा तो हमारे सामने यहाँ पर देखो बहुत सारे इंडिकेटर आते हैं, लेकिन हमें या ये वाला यूज़ करना है। इसको देखो लीनियर रिग्रेशन कैंडल, ठीक है, ये वाला। तो इस पर क्लिक करेंगे ये लग जाएगा। ये भी फ्री है, ठीक है। इससे पहले इस एक वीडियो बनाई थी इस पर, तो लोगों ने कहा नहीं मिलता नहीं मिलता। वीडियो ध्यान से देखोगे, अच्छे से सर्च करोगे, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करोगे तो फिर इंडिकेटर मिलेगा। यहाँ पर देखो आपके सामने क्लिक किया, ये लग गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर ये निफ्टी बैंक का चार्ट है, आप जिसमें चाहें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेटिंग पर टच करेंगे, ये मोर लिखा हुआ जो आ रहा है निफ्टी बैंक, ठीक है। और यहाँ पर जो है इसको हाइड कर देंगे तो ये जो एक्चुअल कैंडल है वो हाइड हो जाएगी। अब जो आपके सामने कैंडल आ रही है ये लीनियर रिग्रेशन वाली कैंडल है, ठीक है, लीनियर वाली कैंडल। अब यूट्यूब पर टच करते हैं एक बार, ठीक है, और यहाँ पर इसको कर देते हैं तीन और इसको कर देते हैं ओके। लीजिए देखो बहुत सारे सिग्नल आपके सामने आ रहे थे, वो सब हट चुके हैं। अब केवल आपके सामने जो एक्यूरेट सिग्नल रहेंगे वही आपको दिखेंगे, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि फेक सिग्नल नहीं ही मिलेंगे, मिलेंगे। और कब ट्रेड नहीं करना उसको भी समझिए, साथ में रूल्स समझिए, ठीक है। इंडिकेटर लग गया आपके सामने, ठीक है। यहाँ पर देख लो इस तरीके से बाय सेल के सिग्नल आपको मिलते रहेंगे, ठीक। अब समझिए, जब आप एक्चुअल कैंडल देखते हो, अभी देखेंगे प्रैक्टिकल, ठीक है, तो उसमें और इसमें बहुत डिफरेंस रहता है। तो अगर डिफरेंस ज़्यादा है तो आपको ट्रेड नहीं करना, अगर पंद्रह पॉइंट से ज़्यादा डिफरेंस है तो फिर इस सेटअप को फॉलो नहीं करना है, ठीक है।
वो हमेशा नहीं होता। अभी कैंडल यहाँ से अनहाइड करते हैं, ये देखो अब ये एक्चुअल कैंडल भी आ रही है साथ में और वो भी आ रही है, ठीक है। तो ये देखो ये लीनियर वाली कैंडल है, ग्रीन ग्रीन दिख रही है, ये वो है। तो यहाँ पर देखो डिफरेंस है ना, अब ये देखो आपको जूम करके दिखाते हैं, ये देख लो, ये कैंडल जो है ये रेड कैंडल लीनियर वाली है, ठीक है, और साथ में एक्चुअल कैंडल ये देख लो इसमें डोजी टाइप बनी है। तो यहाँ पर ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन ये डिफरेंस आपको यहाँ पर देख लो, जैसे ये देख लो इसमें ज़्यादा है ना डिफरेंस, तो जब ज़्यादा डिफरेंस रहे तो नहीं करना होता है, ठीक है। पहला रूल ये हो गया। दूसरा रूल इसमें है कि आपको कम से कम तीस दिन, ठीक है, तीस दिन इसको पेपर ट्रेड करना है और डेली लिखना है, ठीक है। पेपर ट्रेड कितने लॉट से करना है, जितने लॉट से आप एक्चुअल में करना चाहते हो, कोशिश करें वन लॉट से करें और अपना ट्रेडिंग जर्नल डेली मेंटेन करें, ठीक है। तो ये दो रूल हैं, इन रूल का यूज़ करके आप इस इंडिकेटर का, फ्री इंडिकेटर है, एक भी पैसा आपको देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। आप इसका यूज़ कर सकते हैं अपनी ट्रेडिंग को सुधारने के लिए। एक चीज़ समझ लो, अगर आपको 2EE strategy सीखना है, 2EE क्या है कि राइट टाइम एंट्री कैसे लेते हैं, राइट टाइम एग्जिट कैसे होते हैं, तो आप call कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिए, वहाँ पर दिया हुआ है लिंक। 2EE अपनी फेवरेट strategy है कि राइट टाइम एंट्री और राइट टाइम एग्जिट, ठीक है। ये strategy जो आपको बताई है इंडिकेटर वाली, ये अलग है और 2EE अलग है, बिल्कुल डिफरेंस है, ठीक है। चलो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।